हेलो डियर फ्रेंड, आप कैसे हो? I hope अच्छे ही हो। आज मैं एक कच्चे आलू से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाश्ता की रेसिपी लेके आई हूँ, जो सभी को बहुत पसंद आएगी। ये मैंने एक कच्चा आलू ले लिया है और इसके मैंने घिया कस कर लिया है। इसके मैंने लंबे लंबे लच्छे बना लिए। ये मैंने एक गाजर ली है और गाजर गाजर को भी मैंने घिया कस कर लिया है। इनके दोनों के लंबे लंबे लच्छे बनाए हैं। अब हम इनसे इस तरह मिलाएँगे कि ये हम मिला लेंगे। अब इसी तरह मैंने मिलाकर तैयार कर लिए। अब मैंने आधा कप आटा ले लिया है, ये गेहूँ का आटा है, और दो चम्मच मैंने अरारोट ले लिया है और एक चम्मच मैंने जीरा ले लिया है और आधा चम्मच मैंने कुटी हुई लाल मिर्च ले ली है, आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर ले लिया है और नमक स्वाद अनुसार। अब इन सबको मैं खूब अच्छी तरह मिला लूँगी। बहुत ही कम ऑयल में ये बनकर तैयार होगा और बहुत ही टेस्टी बनेगा और बहुत ही हेल्दी है। ये खाने में इतना स्वादिष्ट है कि अगर आपने एक बार बनाकर खा लिया तो बार-बार इस नाश्ते को बनाकर खाओगे। और मैंने थोड़ा सा हरा प्याज लिया है और दो हरी मिर्च ली है और थोड़ा सा धनिया लिया है। अब इन सबको हम इस आटे में मिला लेंगे। इस तरह खूब अच्छी तरह मिला लेंगे जिससे हमारा ये आटा बराबर मिल जाए सारे आलू और गाजर में। ये हल्के हल्के हाथ से मिलाना है हमें, लच्छे हमें बरकरार रखनी है। ये मैंने मिलाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसका नाश्ता बनाएंगे। ये बिल्कुल रेडी है। अब इधर मैंने तवा ले लिया है। तवा पर मैंने एक चम्मच ऑयल लगाया है और एक चम्मच ऑयल में ही ये सिककर तैयार हो जाएगा। ये बहुत ही कम ऑयल में बनकर तैयार होता है नाश्ता। अब इस तरह मैंने सारे में ये फैला लिया है। अब इस डो को हम इस तवा पर फैला देंगे। गैस थोड़ा ध्यान रखें, गैस इस टाइम लो ही रखें। अब इसी तरह मैं सारे में फैला लूँगी। जब जितना बड़ा हमें नाश्ते के बनाकर तैयार करना है उतना ही हमें ये डो फैलाना है। अब इस तरह मैंने ये गोल गोल आकार में फैला लिया है। अब मैंने थोड़ा सा ऑयल और लगा दिया है। अब हम इसे ढककर दो मिनट सिकने देंगे। दो मिनट बाद देख लेते हैं नाश्ता हमारा सिककर नीचे से तैयार हो गया है। अब हम इसे एक पलटा की सहायता से इसे पलट लेंगे। नाश्ता बहुत अच्छी तरह से सिक गया है नीचे से। देखो देखने में कितना सुंदर लग रहा है। अब इसी तरह हम दूसरी तरफ भी सेक लेंगे। दो मिनट और ढकेंगे इसे।
नाश्ता बहुत अच्छी तरह सिक गया है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। कम मसालों में और कम चीज़ में, सब्जियों में ये हेल्दी नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। जब हमारे यहाँ मेहमान आ जाएँ तो हम इस नाश्ते को फटाफट बनाकर खिला सकते हैं। जब कोई भी सामान नहीं है, ये हर घर में चीज़ें मिल जाती हैं, उसी से इतना टेस्टी नाश्ता देखकर मेहमान भी आपसे पूछेंगे कि ये नाश्ता आपने कैसे बनाया है और इतना टेस्टी बना है। अब हम आपको एक और बनाकर दिखाते हैं, दूसरा नाश्ता भी इसी तरह बन जाएगा। इस तरह मैं हाथ फैला लूँगी, हाथ की सहायता से ही, और ये मैंने फैला दिया है। अब इसी तरह सारा नाश्ता सीख कर तैयार है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। देखने में बहुत सुंदर लग रहा है, उससे ज़्यादा खाने में टेस्टी है। चलो चलते हैं, कल हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank.